सो यस गाइस, तो स्मैकडाउन खत्म हो चुका है एंड यहाँ पे ब्लड लाइन की स्टोरी कंटिन्यू होती है। तो मेन इवेंट में Roman Reigns and Paul Heyman Solo Sikoa आते हैं एंड Roman Reigns कहते हैं पॉल हेमन से वेयर is Jimmy Uso. तो पॉल हेमन Roman Reigns से कहते हैं कि उन्होंने पूरे दिन से नहीं देखा जिमी ऊसो को। And guess what, Jimmy Uso ring side के बाहर ही खड़े होते हैं, वो रिंग में आते हैं एंड यहाँ पे Roman Reigns के फेस पे काफ़ी बड़ी वाली स्माइल होती है। Roman Reigns Jimmy ऊसो से कहते हैं अगर तुम्हें कुछ भी चाहिए तुम मुझसे मांग सकते हो, मैं तुम्हें कुछ भी दिला सकता हूँ एंड अगर तुम्हें new main event Jimmy Uso बनना है तो मैं वो भी कर सकता हूँ तुम्हारे लिए। तो जिमी ऊसो ये कहते हैं Roman Reigns से कि जो भी मैंने तुम्हारे समर स्लैम में किया वो तुम्हारे से रिलेटेड तो बिल्कुल भी नहीं था, मैंने तुम्हारे लिए वो बिल्कुल भी नहीं किया। तो Roman Reigns एक कंफ्यूज जाते हैं कि जिमी ऊसो कहना क्या चाहता है और उसके बाद Jey Uso की एंट्री हो जाती है। Jey Uso आते आते रिंग में कहते हैं जिमी ऊसो से कि तुमने ऐसा क्यों किया, बिगेस्ट क्वेश्चन है वाई। तो जिमी ऊसो ये रीज़न देते हैं इसके पीछे कि मैंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। अगर तुम Roman Reigns को हरा देते हैं, न्यू चैंपियन बन जाते हैं एंड या में तुम न्यू ट्राइबल चीफ बन जाते हैं तो आगे चल के कहीं ना कहीं तुम Roman Reigns जैसा बन जाते हैं, biggest asshole like Roman Reigns, ये बोलते हैं जिमी ऊसो। एंड ये सुन के क्राउड का रिएक्शन भी काफ़ी ज़्यादा ही कमाल का आता है। तो उसलिए मैंने तुम्हें अटैक किया ताकि तुम आगे चल के ऐसा ना बनो Roman Reigns जैसा और तुम मेरे साथ रहो। अगर तुम चैंपियन बनते तो आगे चल के तुम मुझे भूल जाते हैं, तो ऊसो से क्या होता। जिमी ऊसो ये रीज़न देते हैं Jey Uso के बिट्रेयल के पीछे। एंड उसके बाद Jey Uso की तरफ से कोई आंसर नहीं आता है तो जिमी ऊसो वहाँ से जाने लगते हैं एंड यहाँ पे Roman Reigns पीछे से मजाक उड़ाने लगते हैं Jey Uso का कि मैं तुम्हें तीन साल से कह रहा हूँ कि तुम्हें मुझे एक्नॉलेज करना है। एंड यहाँ पे ये सुन के Jey Uso तुरंत सुपर किक लगा देते हैं Roman Reigns को। एंड यहाँ पे सोलो सिकोआ मारने के लिए आते हैं Jey Uso को, बट यहाँ पे सोलो सिकोआ को साइड में कर देते हैं एंड इसी का फायदा उठा के Roman Reigns ने सुपरमैन पंच लगा दिया Jey Uso को। एंड उसके बाद वो स्पेयर के लिए जाते हैं तो उल्टा ही Jey Uso ने Roman Reigns को स्पेयर लगा दिया एंड जिमी ऊसो वहीं रैंप से जा रहे होते हैं तो Jey Uso फिर से बुलाते हैं जिमी ऊसो को एंड वहाँ पे हक करने का वो नाटक करते हैं। एंड जब भी जिमी ऊसो उनके पास आते हैं वो सुपर किक लगा देते हैं जिमी ऊसो को। एंड उसके बाद Jey Uso ने काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग बात बोली कि I am out of bloodline, I am out of SmackDown and I am out of W W E. तो भाई क्या वाकई में Jey Uso W W को लीव कर रहे हैं? Let's see क्या होता है और ब्लड लाइन की स्टोरी में। भाई ब्लड लाइन की स्टोरी समझना काफ़ी ज़्यादा ही मुश्किल है। एंड उसके बाद Jey Uso भी क्राउड के बीच में वहाँ से चले जाते हैं। तो भाई काफ़ी ज़्यादा ही कमाल का सेगमेंट था एंड आपको ये सेगमेंट कैसा लगा कमेंट करके बता सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो please don't forget to like this video, subscribe our channel. Thanks for watching this video.